नमस्ते नमस्कार दोस्तों आपका स्वाकत है चानल पर जहां हम लाते हैं ग्यान और ठेर सारी बाते आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे किताब के बारे में जिसने लोगों को अपने जीवन में सफल होने में मदद की है जी हाँ हम बात कर रहे हैं सफलता के अभिनव रहस सिखी अब हम चानेगे इस किताब से सीखने वाली कई बाते तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम जानेगे उस महान व्यक्ती के बारे में जिसने ये किताब लिखी है डेनिस वेजली एक व्यापक व्यक्टित्व हैं जिन्होंने अपने शिक्षा, अनुभव और गहरी समश के माध्यम से व्यक्तियों को मोडिवेट करने में अपना जीवन व्यद्यीत किया है। उन्हाने सभलता के सूत्रों को समझाने में अपने दर्शकों को प्रीरित किया है और नए दर्श्टिकों को अपनाने के लिए प्रोट साहित किया है। उनकी किताबों और उपन्यासों में उन्हाने सभल जीवन के अनुभवों और मार्ग दर्शन का माध्यम प्रस्तुत किय जो व्यक्तियों को अपने लक्षेज़ों के दिशा में आगे बढ़ेने में सहायक होता है। इस लेख में हम सभलता के अभिनव रहस के महतपूर्ण सिध्धान्तों को विस्तार से विचार करेंगे और उनकी विचारधारा को समझने का प्रयास करेंगे। सभरता के अभिनव रहस्य। सभरता एक ऐसी अवस्था है जो हर व्यक्ति की आकांक्षाओं को आकर्शित करती है। ये सभरता उसे प्राप्ति, संतोश और अपने लक्षियों और सपनों की पूर्दी का प्रदीक हो दी है। जबकि सभरता अक्सरधन, प्रसित्थी या व्यवसाइक उपलब्धियों के माध्यम से देखी जाती है, लेकिन इसके मूल उत्तरदायत्व व्यक्ति की यात्रा और मानसिक्ता में छीपी होती है। आज की तेजी से बदलती दुनिया में, जहां सभरता के पारंपरिक मार्ग, नवाचार और नए ढंक से आकार ले रहे हैं, इनोवेटिव सभरता के रहस्य को समझना महत पूर्ण है। जैनिस वेटली, एक प्रसित्य प्रेनरा दायक वक्ता और लेखग इसे प्राप्त करने के लिए गहरा ज्यान और समझ प्रदान करते हैं। अनोखे तरीके से समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। ये विभिन क्षेत्रों में नए उत्पाद, सेवाई और प्रक्रियाओं को जन्म देनी की किश्वमता है। इनोवेशन का मतलव है नवाचारी सोच और कार्यवाई जिससे नए और अनोखे तरीके से समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। ये विभिन क्षेत्रों में नए उत्पाद, सेवाई और प्रक्रियाओं को जन्म देनी की किश्वमता है। सभरता और इनोवेशन के संबंध अत्यांत गहरे हैं। सभरता वो स्थिती है जब व्यक्ति या संगठन अपने उत्देशों को पूरा करते हैं और उन्हें प्राप्त करते हैं। इसके लिए इनोवेशन का महत्पूर्ण योगदान होता है क्योंकि वो नए और बहतर तरीके से समस्याओं का समधान प्राप्त कर सकता है जिससे सभरता की प्राप्ती में मदद मिलती है। सभरता के अभिनव रहसे के महत्पूर्ण सिध्धान्द द्रिष्टिकोण और सोच की शक्ती टेलिस वेटली का मानना है कि सभर लोगों की एक महत्पूर्ण विशेशता उनकी सकारात्मक द्रिष्टी और सोच की शक्ती होती है। वे अपने लक्षियों को सपष्ट और सुपोथ देखते हैं और उन्हें हासल करने के लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं। सकारात्मक द्रिष्टी कोण और सोच समस्याओं को हल करने में मदद करती है और नए अफसरों को पहचानने में सहास और समवेतन शीरता प्रदान करती है। नवाचार इनोवेशन सपरता का एक महत्पूर्ण खटक है। डेरिस वेटरी के अनुसार समय समय पर नए और अनूखे विचार लेने से व्यक्ति अपनी प्रतिभा को समझता है और सपरता के मार्क पर अक्रसर होता है। इनोवेशन ना केवल व्यक्तिकत विकास को बढ़ावा देता है, बल्कि उसे व्यवसाइक दुनिया में अंतर राश्ट्रिय स्तर पर भी उचाईयों तक पहचाता है। संकल्प और धैर्य सपरता के लिए संकल्प और धैर्य अत्यथिक महत्पूर्ण होते हैं। व्यक्तिको अपने लक्षियों तक पहुँचने में समय लगता है और इसी बीश में समस्याओं और अड़ जणियों का सामना करना पड़ता है। संकल्प और धैर्य व्यक्तिको अड़िक बनाते हैं और उसे हार नहीं मानने और प्रियासों को बढ़ाने के लिए प्रीरित करते हैं। सहयोक और समर्थन व्यक्तिके चारों और उसके सहयोकी और समर्थकों का महत्पूर्ण योगदान होता है। डेनिस वेड़ली बताते हैं कि सभरता के लिए समर्थन, सला और संबंदों का महत्व है। सहयोक और समर्थन व्यक्ति को उत्धेचित करते हैं और उसे अथिक समर्थ और उन्नत रूप से काम करने के लिए प्रेरित करते हैं। स्वास्थ और संतुलन आखर डैनिस वेटली स्वास्थ और संतुलन का भी महत्यपूर योगदान बताते हैं सभल व्यक्ती वो होता है जो अपने शारिरिक और मानसिक स्वास्थ का ख्याल रखता है और संतुलन को बनाए रखता है ये उसे अधिक प्रभावी और साक्रिय बनाता है जिससे उसे सफलता में मदद मिलती है निरंतर शिक्षा का महत्व डेलिस वेटली कहते हैं कि सफलता की एक महत्वण कुणजी यही है कि हमें निरंतर सीखते रहना चाहिए जीवन में नए विचार, नए अनुभव और नए चानेकारी को स्विकार करने की ततपरता बनाई रखना हमें अपने क्षमताओं को विक्सित करने और सफलता की उचाईयों तक पहुँचने में मदद करता है उनके अनुसार निरंतर शिक्षा ही वो अंतर है जो हमें सफलता और मंजिलों के पास ले चाता है जो कि हम सपनों में देखते हैं शिक्षा हमें ना कीवल विशेश क्षेत्रों में विशेशक्यता प्राप्त करने में मदद करती है, बलके ये हमें समाश में सही रास्ता भी दिखाती है, सही नर्नाय लेने में मदद करती है और एक सफल और खुशहाल जीवन जीने के लिए हमें तयार करती है. जब आप सोयम पर पूरी तरह से विश्वास करते हैं तो आपकी सोच, कार्यवाई और जीवन के प्रक्रिया में एक नई उर्जा और सकारातमकता आती है जैनिस वेचली के अनुसार स्वयम पर विश्वास व्यक्ति को अपने अद्वितिय प्रभाव और योगित्याओं का समान करने में मदद करता है और उसे उसकी सबरता के दिशा में बढ़ने में मदद करता है ये एक महत्वपूर सोच का प्रदीख है जो हमें अपनी जीवन में स्थेरता और समरता के दिशा में एकाक्र करता है इनोवेटिव सोच का महत्व आशकल की तेजी से बदलती दुनिया में बढ़ा है ये सोचने का तरीका है जिसमें व्यक्ति नए और अनोखे तरीके से समस्याओं का समधान ढूड़ता है नवीनितम विकल्पों को खोचता है और विप्रने संतर्भों में समस्याओं को हल करने के लिए उतक्रिष्टता का मार्ग दिखाता है इसके माध्यम से नए उत्पादों और सिवाओं की रचना होती है जो समाश में साकारात्मक परिवर्तन ला सकती है सोचने का तरीका और विकल्पों का विकास इनोवेटिव सोच का पहला अंख है सोचने का तरीका इसमें समस्याओं को नए द्रिष्टिकोंड से देखना और उनके लिए अनूठे हल ढूडने की क्षमता शामिल होती है ये तरीके विचारों को खोलते हैं, नए समाधानों को खोचते हैं, अविपिन्न विकल्पों को विक्सित करता है इस प्रकार का सोचने का तरीका उत्पादों और सिवाओं में सुधार लाने में मदद करता है और नए अफसर प्राप्त करने में सहायक होता है इंजीनियरिंग में इनोवेटिव अध्यूतियता इंजीनियरी में इनोवेटिव अध्यूतियता एक महत्यपूर भूमी का निभादी है यहाँ पर तकनीकी ज्ञान, विज्ञान और मशीनों के उप्योग से समस्याओं का समधान ढूंडने के लिए नए और सुचाले तरीके विक्सित किये जाती है इसमें विफिनि विशेशक्यताओं के समणवय, नवाचारी विज़ार और अध्वतियता के माध्यम से प्रद्योगी की और उतपादों में सुधार किया जाता है इसके सरीये नए उतपादों का निर्माण किया जाता है जो बाजार में अफसर प्राप्त कर सकते हैं और विज्ञान और प्रदोगी की में प्रगती को बढ़ावा दे सकते हैं। व्यवसाई में नवाचार उस चीज के भूमी का निभाता है जो किसे बिक्षेत्र में सपरता के लिए आविश्यक होता है। ये अनुसंथान, विक्सत उत्पाद, बाजार विश्लेशन और नए विपड़न रणनीतियों के माध्यम से समभावनाओं के समवर्धन में मदद करता है। नवाचारे विवसाइक मॉडल उत्पन करने के लिए विपड़न क्षेत्रों में सुधार करता है, जिस से उत्पादों की गुणवत्ता, उप्योगिता और प्रदर्शन में सुधार होता है। सबल इनोवेशन के मानक सभल इनोवेशन के मानक को समझने के लिए हमें इनोवेशन के विभिन पहलिओं पर गहराई से विचार करने की आवश्यक्ता होती है यहां हम चर्चा करेंगे की कैसे इनोवेटिव सोच और कारिवाई व्यवसाइक और समाचक तृष्टिकोर से कैसे मानक स्थापित कर सकते हैं नवाचारी उत्पातन और व्यापार नवाचारी उत्पातन व्यवसाइक सफलता के लिए महत्पूर है इसमें उत्पादों और सेवाओं में नए और सुधारित तक्नीकी योग्यताओं का उप्योग किया जाता है जो उन्हें बाजार में अक्रणे बनाने में मदद करती है नवाचारी उत्पादन में नवीनितम तकनी की विकास, उत्पाद की गुणवत्ता और प्रतरशन का सुधार और बाजार में रुचे पैदा करने के लिए अद्धुतियता शामिल होती है इस प्रकार का उत्पादन ना केवल व्यविसाइक मानकों को उचाई पर ले जा सकता है, बरकि उपभोगताओं के लिए भी एक उच्चे स्थर पर सेवा प्रतान करता है विपणन और ग्रहक प्रतीसपर्धा में इनोवेशन का मिहत्यपूर्ण स्थान है सबहर इनोवेशन व्यविसाइक तृष्टीकूर्ण से अथिक ग्रहकों को आकरशित करता है और उन्हें अन्य विकल्पों से अलग करता है व्यवसाइक इनोबेशन के माध्यम से नए बाजारों में प्रवेश करते हैं, उत्पादों को विशेशक्यता के रूप में प्रस्तुत करते हैं और ग्रहक के लिए सुलब और अच्छे गुणवत्ता वाले उत्पाद प्रदान करते हैं विपणन में नवाचारी रणनीतियों का उप्योग करके उत्पादों के प्रशंसा करने और विक्री में वृथ्थी करने में मदद मिलती हैं समाश में प्रभाव समाश में सफल इनोवेशन का विस्तार सोचने का अर्थ है कि ये कैसे समाश को सहकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है उत्पादन और विपणन में नवाचार का प्रयोग समाश में प्रगती और विकास को गती देने में मदद करता है इसके अलावा, इनोवेटिव उत्पाद और सिवाएं समाज के विफिनिक शेत्रों में सुधार ला सकती हैं, जैसे कि स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्याविरन और सामाजिक नियाए. इस प्रकार के सामाजिक प्रभाव से इनोवेशन अपनी सफरता को पूरी तरह से व्यक्त करता है और समाज को व्यापक रूप से लाभानवित करता है. इन पहलों से सपष्ट होता है कि सफल इनोवेशन के मानक कैसे स्थाबित होते हैं और इसका समाज पर कैसे प्रभाव इस वीडियो का उद्देश है इस गहरे संबंध को समझना कि कैसे इनोवेशन एक सभल और प्रभावी यात्रा की नीव हो सकता है हम विभिन उदाहरणों और समाज में इनोवेशन के प्रभाव पर ध्यान देंगे जिससे पाठक इसे अपने जीवन और कार्य में उप्योग म दिला सके इसके माध्यम से हम इनोवेशन के महत्पूरता को समझेंगे और इसे व्यापार, विज्ञान, सामाजिक उद्धान और व्यक्तिकत उद्ग्रिष्टता के माध्यम से कैसे बढ़ावा दे सकते हैं दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को ये तो समझ आ ही क्या होगा कि हमारे जीवन में सपरता के नए रहस्य कितने महत्पूर्ण हैं दोस्तों याद रहे कि हमें भी अपने जीवन में कुछ नया बदलाव लाना चाहिए या कुछ नया अपनाना चाहिए जिस तरह से हमें अपने जीवन में सपरता प्राप्त होनी चाहिए तो चलिए आज से हैं हम लोग एक नए बदलाव की ओर बढ़ते हैं और अपने जीवन के लक्षों को प्राप्त करते हैं धन्यवाद आपका दिन शुब हो